आप इस वीडियो को देख के ना 3 लाख का गिवअवे भी अपने नाम पे कर सकते हैं। तो भाई लोग, Punjab Kings versus Delhi Capitals के बीच में आईपीएल 2024 का जो दूसरा मैच है, इसमें कौन से प्लेयर के साथ हम फैंटेसी क्रिकेट की टीम बनाएं जो ग्रैंड लीग है ना उसमें अच्छा कर सके। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, मैं क्यों जीत जाता हूं ग्रैंड लीग। भाई साहब आप भी तो जीत सकते हो, बस आपको पूरी वीडियो देखनी है, क्योंकि इससे पहले तो फैंटेसी क्रिकेट के आपने बहुत सारी वीडियो देखी होगी, लेकिन अपनी भाई की तो वीडियो नहीं देखी। मेरी वीडियो देखो, वीडियो के अंदर जो मैं बोलूंगा ना 90 से 95% चीजें वही होने वाली है। आप बोलोगे कि भाई साहब ऐसे कैसे यकीन कर लूं? देखो यकीन ऐसे करो, पहले वीडियो देखो, वीडियो देखने के बाद मैच होगा, जब मैच होगा तो मिलान करना मेरी बातों का जो आज के मैं वीडियो में बोलूंगा, जो जो चीजें बोलूंगा वही वही होगी। मैं जिसको बोलूंगा कैप्टन करना उसको आप कैप्टन कर देना, जिसको बोलूंगा वाइस कैप्टन करना उसको वाइस कैप्टन करना, जिसके साथ बताऊंगा कि इन 11 के साथ आपको dream11 या जो भी फैंटेसी क्रिकेट खेलते हैं उसके साथ जाना है। फिर क्या होगा, जो ग्रैंड लीग होगी ना वो हमारी होगी, बाहर का बंदा कोई जीत उत नहीं पाएगा, ये मेरा वादा है आपसे। साथ में मैं एक ऐसी टिप्स दूंगा, बस उस टिप्स को आपको फॉलो करना। फॉलो करने के बाद क्या होगा, एक जादू होगा। जादू कुछ यूं होगा, हम में आप में से कोई एक आधा ग्रैंड लीग जीतेगा, बाहर का बंदा नहीं जीतेगा। तो चलो फिर जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, आप इस वीडियो को देख के ना 3 लाख का गिवअवे भी अपने नाम पे कर सकते हैं। कैसे जीतोगे 3 लाख का गिवअवे, वो वीडियो के बीच में बताया जाएगा। एक सवाल होगा, उस सवाल का सही जवाब देके 3 लाख का जो गिवअवे होगा उसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर आप जीते तो आपको पुरस्कार मिल जाएगा। कैसे जीतोगे, सवाल क्या होगा वो वीडियो के बीच में बोलूंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे पंजाब किंग्स की पॉसिबल प्लेइंग 11 क्या होगी आज के इस मैच के। तो देख लो भैया, कप्तान गब्बर यानी शिखर धवन के साथ जॉनी जॉनी यस बाबा यानी जॉनी बेयरस्टो, ये ओपन करते नजर आएंगे। तीसरे नंबर पर दिखेंगे प्रभ सिमरन सिंह, चौथे नंबर पे लियाम लिविंगस्टन, पांचवें नंबर की बात करें जितेश शर्मा, छठवें नंबर पे आपको सैम करन दिखेंगे, सातवें नंबर पे हरप्रीत बरार, आठवें नंबर पे राहुल चाहर, नौवें नंबर की बात करें तो यहाँ पे हर्षल पटेल, 10वें नंबर पे नाथन एलिस, 11वें नंबर की बात करें तो अर्शदीप सिंह, और जो यहाँ पे इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे पंजाब किंग्स यूज करेगा वो अथर्वा टैड, मतलब अथर्वा टैड अर्शदीप सिंह में से इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे दोनों में से कोई एक खेलेगा, मतलब इन्हीं को ऊपर नीचे करता रहेगा। जैसे पहले बल्लेबाजी आएगी तो अथर्वा टेट प्लेइंग 11 में दिखेंगे, बाद में बल्लेबाजी आएगी तो अर्शदीप सिंह प्लेइंग 11 में दिखेंगे। तो ये हो सकती है पंजाब किंग्स की पहले मैच की पॉसिबल प्लेइंग 11। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पे दिल्ली कैपिटल की बात करें तो डेविड वार्नर के साथ पृथ्वी शॉ ओपन करते नजर आएंगे। तीसरे नंबर पर दिखेंगे मिशेल मार्श, चौथे नंबर पे कप्तान ऋषभ पंत की वापसी होने वाली है।
पांचवें नंबर पे त्रिस्तान स्तब्ध, छठवें नंबर की बात करें तो अक्षर पटेल, सातवें नंबर पे ललित यादव, आठवें नंबर पे आपको कुलदीप यादव दिखेंगे, नौवें नंबर पे की बात करें तो आनिश नोकिया, 10वें नंबर पर मुकेश कुमार, 11वें नंबर पर खलील अहमद और इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर यश दुल या फिर रिकी भुई, इन दोनों में से किसी एक को यूज करेगा दिल्ली कैपिटल। तो भैया दिल्ली के भी हमारे पास प्लेइंग 11 आ गए, लेकिन आपको पता है ना दोनों टीमों का पहला पहला मैच है, तो एक आधा दो प्लेयर ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैच स्टार्ट होने के 2 से 3 घंटे पहले दोनों टीमों की जो फाइनल प्लेइंग 11 है वो आपको मेरे Telegram पर मिल जाएगी। बस प्लेइंग 11 ना मिलेगी आपको, इस मैच की dream11 की विनिंग टीम मिलेगी, वो भी एक नहीं दो नहीं तीन तीन, कहां पे? Telegram पे। तो फटाफट डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहां पे लिंक मिल जाएगी। जो कमेंट बॉक्स में सबसे पहला कमेंट है वहां पे भी लिंक मिल जाएगी। अफशा बिन फंटेसी के नाम से भाई का Telegram है। आपको सभी मैचों की मैच स्टार्ट होने के आधे घंटे पहले 2 से 3 dream11 की विनिंग टीम चाहिए तो भाई का Telegram जरूर ज्वाइन करें। तो भाई लोग आप सबको तो पता होगा ये जो मैच है महाराजा यादविंद्रा सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम मुल्लनपुर चंडीगढ़ में खेला जाएगा। इस मैदान पे पहली बार आईपीएल या T20 international के मैच खेले जाएंगे। यहाँ का जो एवरेज स्कोर है ना 174 के आसपास है। 174 के आसपास होने का मतलब है ना बहुत ज्यादा हाई स्कोरिंग होगा ना बहुत ज्यादा लो स्कोरिंग होगा, मीडियम स्कोरिंग मैच होगा। तो इस हिसाब से ना बैलेंसिंग तरीके से आपको हमें अपनी फैंटेसी क्रिकेट की टीम बनानी है। इस मैदान पे ना तेज गेंदबाजों को शुरू में न्यू बॉल से बॉल स्विंग करेगी, उनको विकेट मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है वो हार्ड है। जब हार्ड सरफेस होता है तो शुरू में तेज गेंदबाजों को जो बॉल होती है वो स्विंग करती है, लेकिन जो कंडीशन है ना वो बैटिंग कंडीशन है। मतलब जब एक बार बॉल की शाइनिंग खत्म हो जाएगी, जो बॉल होगा बैट पे अच्छे से आएगा, रन भी बनेंगे। शुरू में रन नहीं बनेगा, बाद में रन बनेगा। बाउंड्री लेंथ भी मीडियम है, ना बहुत ज्यादा बड़ी ना बहुत ज्यादा छोटे। तो T20 का ना परफेक्ट मैच होने वाला है। लेकिन परफेक्ट टीम बनाने के लिए ना बहुत सोच समझ के प्लेयर्स को अपनी टीम में जगह देनी है। ऐसा करते हैं, चलो मैं आपको बताता हूं किसको जगह देनी है किसको जगह नहीं देनी। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे गब्बर यानी शिखर धवन की। तो शिखर धवन ने आखिरी के 10 मैच में 333 रन बनाए, 3 हाफ सेंचुरी के साथ। इनकी जो परफॉर्मेंस होती है आईपीएल में हमेशा से बढ़िया रहती है। इसके अलावा दिल्ली के सामने ये जो दिल्ली वाला लौंडा है ना हमेशा बढ़िया परफॉर्मेंस करता है, 611 रन ठोक चुके हैं। तो मतलब आईपीएल में भी अच्छी परफॉर्मेंस होती है, दिल्ली के सामने गब्बर का रिकॉर्ड भी अच्छा है। हालांकि ईशांत शर्मा, कुलदीप यादव और खलील अहमद के सामने थोड़ा सा फंसते जरूर है अपना गब्बर। आज के मैच में क्या होगा, मुझे लगता है भले ही फंसते हैं पहले, आज भी फंसेंगे लेकिन देर से फंसेंगे, तब तक 40 50 60 70 की पारी शिखर धवन खेल चुके होंगे। अगर 60 70 80 की पारी खेलते हैं तो अपना गब्बर आज के मैच में बढ़िया पॉइंट्स देने वाला है। जब बढ़िया पॉइंट्स गब्बर देगा तो इनको टीम में जगह दे, जगह देने के साथ साथ है ना कैप्टन एंड वाइस कैप्टन करे किसको, शिखर धवन को। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पे बात करें जॉनी ब्रेस्टो की, आखिरी के 10 मैच में 297 रन बनाए, 3 हाफ सेंचुरी के साथ। इनकी भी परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, लेकिन जैसे परफॉर्मेंस पहले किया करते थे जॉनी जॉनी यस बाबा अभी कुछ दिनों से ना वैसी परफॉर्मेंस इनकी दिख नहीं रही है। और दिल्ली के सामने 3 मैच खेला, 143 143 रन बना, जिसमें से एक शतक, मतलब एक मैच में चले दिल्ली के सामने, 2 मैच में फ्लॉप हो गए। अक्षर पटेल के भी सामने फंसते हैं, कुलदीप यादव के भी सामने फंसते हैं, आनिश नोकिया के भी सामने थोड़ा सा फंसते हैं। कौन भाई साहब? जॉनी जॉनी यस बाबा। तो जॉनी जॉनी यस बाबा का क्या होगा? तो मुझे लगता है जॉनी इधर यस उधर बाबा उधर कहीं पड़े होंगे, नहीं चल पाएंगे। 2, 4, 10 रन 15 रन की पारी खेलेंगे। तो I think Jonny Bairstow को आज के मैच में टीम में जगह मत दो, इनको कर दो बाहर। कर दिया बाहर, बहुत बढ़िया। बात करें प्रभ सिमरन सिंह की, तो आखिरी के 10 मैच में 255 रन बनाए 2 हाफ सेंचुरी के साथ। तो यानी आखिरी के 10 मैचों में जो इनकी भी परफॉर्मेंस है ना वो उतनी ज्यादा अच्छी कुछ दिख ना रही। और एक चीज मैं बता दूं, जो परफॉर्मेंस मैंने बताई कि दिल्ली के सामने वो परफॉर्मेंस हालांकि प्रभ सिमरन सिंह की है, 3 मैच 143 रन एक शतक। और जो जॉनी जॉनी यस बाबा उन्होंने 283 बनाए हैं, किसके सामने? दिल्ली के सामने। आंकड़े में तो आपने देख लिया होगा, भले ही मैं गलत बोल दूं लेकिन मेरा एडिटर खराब नहीं करता, वो सारी चीजें यहाँ पे चिपका देता है, तो आपने देख लिए होंगे। तो जॉनी बेस्टो को वैसे भी दिल्ली के सामने परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, अच्छा हुआ मैंने बोल दिया नहीं चलेगा। इनकी भी प्रभ सिमरन सिंह ने एक मैच में जरूर रन बनाए थे, उसके बाद फ्लॉप रहे थे। मुकेश कुमार, खलील अहमद और अक्षर पटेल के सामने थोड़ा सा फंसते भी हैं भाई साहब। कौन से भाई साहब? प्रभ सिमरन सिंह। तो प्रभ सिमरन सिंह का आज के मैच में क्या होगा? मुझे लगता है ये भी आज के मैच में नहीं चलेंगे, ये भी हो जाएंगे फ्लॉप। ये 2, 4, 10, 15 वाला प्लेयर है आज के मैच में, तो इस भाई साहब को भी बोलो नमस्कार, जाओ बाहर, हम आपको टीम में जगह नहीं देते। अभी हम बात करते हैं लंबू, समझे लंबू कौन? अबे लियाम लिविंगस्टन की बात कर रहा हूं। इसने ना आखिरी के 10 मैच में 109 रन बनाए, 2 विकेट निकाले। क्या गजब की परफॉर्मेंस है भाई साहब, बिल्कुल फ्लॉप चल रहे हैं। जो मतलब इनके आंकड़े देख के लग रहा है ना कि बस इनका टाइम खत्म हो गया है। लेकिन दिल्ली के सामने जो 4 मैच करा ना, इसमें 164 रन बनाए, एक मैच में तो 99 की भी पारी खेली थी, साथ में 3 विकेट भी ले चुके हैं। यानी दिल्ली के सामने लौंडा बढ़िया खेलता है। और एक चीज और, आईपीएल में जो इनकी परफॉर्मेंस है ना भाई साहब वो तो काफी शानदार रही, कहीं पे कैसे भी खेल रहे हो, लेकिन जब भी आईपीएल आते हैं वो होता है ना पैसों का जादू कुछ यूं चलता है। लंबू को पता है अगर यहाँ पे अच्छा ना खेलेंगे तो मोटा पैसा नहीं मिलेगा, इसलिए यहाँ पे हमेशा अच्छा खेलता है। हालांकि अक्षर पटेल, कुलदीप यादव एंड ईशांत शर्मा के सामने बल्लेबाजी करते हुए थोड़ा फंसता जरूर है, लेकिन मुझे लगता है आज देर से फंसेगा, देर से कुछ यूं फंसेगा, 40, 50, 60, 40 से 60 के बीच में रन बनाएगा। अगर 40 से 60 के बीच में रन बनाता है तो भैया लियाम लिविंगस्टन बढ़िया पॉइंट्स देंगे ना। और इसके अलावा मुझे लगता है गेंदबाजी करते हुए ना एक आधा विकेट भी चढ़का सकता है, एक आधा या 2 विकेट। मतलब ओवरऑल लियाम लिविंगस्टन आज के मैच में आपको बहुत अच्छा पॉइंट्स देने वाले भाई साहब। जब इतना अच्छा पॉइंट्स देंगे तो क्या करना है, इनको टीम में जगह देनी है। टीम में जगह देने के साथ साथ कैप्टन एंड वाइस कैप्टन करना है किसको, लियाम लिविंगस्टन को। वहीं बात करें अगर हम यहाँ पे जितेश शर्मा की, तो आखिरी के 10 मैच में 198 198 बनाए, बस एक ही हाफ सेंचुरी लगाई, क्योंकि ये नीचे बल्लेबाजी करते हैं, हमेशा बढ़िया फिनिश करते हैं, फिनिशर के तौर पे खेलते हैं। और दिल्ली के सामने पिछले सीजन जो 2 मैच खेला था उसमें 81 रन बनाए थे, एक मैच में 50 भी लगाया था। तो अच्छी बात यह जो 50 आया है वो दिल्ली के सामने आया है। हालांकि अक्षर पटेल एंड आनिश नोकिया के सामने फंसता जरूर है, लेकिन मुझे लगता है जितेश शर्मा भी ना आज कमाल करेगा। कमाल कुछ यूं करेगा, बहुत लंबी पारी नहीं होगी, 30 35 40 45, मतलब 30 से 50 के बीच में आपको रन बनाते हुए जितेश शर्मा दिखेंगे। तो कहीं ना कहीं जितेश शर्मा भी आज के मैच में आपको बढ़िया पॉइंट्स देने वाले हैं, इसलिए जितेश शर्मा को भी हमें आज के मैच में चुपचाप अपनी टीम में जगह दे देनी चाहिए, क्योंकि ये देगा बढ़िया पॉइंट्स। वहीं बात करें अगर हम यहाँ पे सैम करन की, तो आखिरी के 10 मैच में 157 रन बनाए, 6 विकेट निकाले। तो अगर हम यहाँ पे देखें जिस लेवल का प्लेयर है सैम करन, उस हिसाब से ना रन दिख रहे हैं ना ही विकेट दिख रहे हैं। और दिल्ली के भी सामने ना 6 मैच खेला, 87 रन बनाए, 7 विकेट निकाला। तो भैया दिल्ली के सामने कुछ खास परफॉर्मेंस है ना जी ना, मुझे तो यहाँ पे भी कुछ खास परफॉर्मेंस ना दिख रही है सैम करन की। आनिश नोकिया, कुलदीप यादव, खलील अहमद के सामने बल्लेबाजी करते हुए थोड़ा सा फंसते भी हैं। बल्लेबाजी का छोड़ो, मुझे लगता है बल्लेबाजी में ज्यादा नहीं, बल्लेबाजी का नंबर आएगा 20 25 30 35 रन, बस इससे ज्यादा ना बना पाएंगे। लेकिन मुझे लगता है सैम करन गेंदबाजी करते हुए 1-2 विकेट भी साथ में निकालेंगे, यानी overall allrounder performance Sam Curran आज के मैच में देने वाले, मतलब बल्ले और गेंद दोनों जगह से कुछ ना कुछ आपको पॉइंट्स देंगे। तो सैम करन को भी चुपचाप हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह दे देनी चाहिए, क्योंकि ये देंगे आज के मैच में ठीक ठाक पॉइंट्स। दे दी सैम करन को जगह, बहुत बढ़िया। हरप्रीत बराड़ की बात करें तो आखिरी के 10 मैच में 76 रन बनाए, लेकिन निकाले 15 विकेट। मतलब डोमेस्टिक में जो गेंदबाजी करके आए ना भैया, वो बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है। बल्लेबाजी साइड में करो, गेंदबाजी लौंडे ने बहुत अच्छी करी है। और दिल्ली के भी सामने जो 3 मैच खेला ना, 30 रन बनाए, 6 विकेट निकाला। तो दिल्ली के सामने भी हरप्रीत बराड़ की जो परफॉर्मेंस है कमाल है भाई साहब, 2-3 विकेट निकाल लेता है इनके सामने। और मुझे लगता है आज की मैच में बल्लेबाजी तो हो सकता है आए भी ना हो, बल्लेबाजी में ज्यादा कुछ कर भी ना पाएंगे, लेकिन गेंदबाजी करते हुए 2-3 विकेट आज के मैच में हरप्रीत बराड़ आपको निकाल के देने वाले हैं। यानी मेरा मतलब है हरप्रीत बराड़ देगा बढ़िया पॉइंट। जब बढ़िया पॉइंट देगा तो भैया इधर उधर ध्यान क्या है, हरप्रीत बराड़ को चुपचाप टीम में जगह दे दो। वहीं बात करें अगर हम यहाँ पे राहुल चाहर की, तो आखिरी के 10 मैच में 12 विकेट निकाले, यानी जो इनकी फॉर्म है ना भाई साहब बहुत ही ज्यादा खराब चल रही है। दिल्ली के सामने भले ही 12 विकेट ले चुके हैं, लेकिन करंट परफॉर्मेंस तो अच्छी ना है ना, तो पुरानी परफॉर्मेंस का हमें अचार थोड़ी ना डालना है, हमें वो प्लेयर चाहिए जो अच्छा पॉइंट्स दे सके। तो इन भाई साहब को टीम में जगह मत देना, क्योंकि राहुल चाहर मुझे लगता है एक आधा विकेट निकालेंगे, ज्यादा विकेट विकेट इनको ना मिलेगा। जब ज्यादा विकेट नहीं मिलेगा तो ज्यादा पॉइंट्स नहीं देंगे, जब ज्यादा पॉइंट्स नहीं देंगे तो टीम में जगह क्यों देनी इनको। फैंटेसी क्रिकेट की टीम से करो बाहर किसको, राहुल चाहर को। बात करें हर्षल पटेल की, तो आखिरी के 10 मैच में 13 विकेट निकाले, यानी हर्षल पटेल को भी ना आजकल विकेट ना मिल रहा है। ये ढूंढते विकेट कहाँ है, यहाँ है वहां है, विकेट ना मिलता। 13 विकेट दिल्ली के सामने भले ले चुके हैं, लेकिन आंकड़े पहले के हैं, अभी तो पिछला एक आध साल या डोमेस्टिक में बहुत अच्छा करके नहीं है। तो मुझे लगता है हर्षल पटेल को भी एक आधा विकेट मिलेगा, बहुत ज़्यादा ना मिलेगा, और साथ में थोड़ा सा महंगे भी साबित हो सकते हैं भाई साहब। तो हर्षल पटेल ना बन पाएंगे पर्पल पटेल, ना दे पाएंगे ज़्यादा पॉइंट्स, तो इनको करो बाहर, इनको टीम में जगह नहीं देते। बात करें अगर हम यहाँ पे अर्शदीप सिंह की, तो आखिरी के 10 मैच में 12 विकेट निकाले, 10 मैच 12 विकेट, यानी अर्शदीप सिंह को भी बहुत ज्यादा विकेट विकेट ना मिल रहा है। 8 विकेट ले चुके हैं दिल्ली कैपिटल के सामने। पहले तो अच्छी गेंदबाजी करते थे, लेकिन पिछले 1-2 साल से ना, 1 या 1.5 साल से अर्शदीप सिंह का भी ना बहुत अच्छा नहीं जा रहा है, तो इनका क्या होगा? मुझे लगता है अर्शदीप सिंह भी ना आज के मैच में ज़्यादा बढ़िया गेंदबाजी ना करते नजर आएंगे। एक आधा विकेट मिलेगा, ज़्यादा विकेट इनको भी ना मिलेगा। जब ज़्यादा विकेट ना मिलेगा तो अर्शदीप सिंह को टीम में क्यों जगह देना, भाई साहब को ही बाहर करो, इनको बाहर कर दिया, बहुत बढ़िया। अभी हम बात करते हैं यहाँ पे नाथन एलिस की। तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 14 विकेट चटकाए, 10 मैच 14 विकेट, यानी नाथन एलिस ठीक ठाक गेंदबाजी करते हैं। जो अभी तक दिल्ली के सामने 2 मैच खेला, 3 विकेट चटकाए। पिछले सीजन पंजाब के लिए बहुत अच्छी गेंदबाजी करी, तो मुझे लगता है इस सीजन भी नाथन एलिस इनका ट्रम्प कार्ड साबित होंगे। किसका? पंजाब किंग्स का। और आज की भी मैच में ट्रम्प कार्ड साबित हो सकते हैं नाथन एलिस 2-3 विकेट चटकाकर। जब 2-3 विकेट चटकाएंगे तो बढ़िया पॉइंट्स देंगे, बढ़िया पॉइंट्स देंगे तो इनको टीम में जगह देनी चाहिए। और मे बी इनकी जगह पे ना कगिसो रबाडा भी खेल सकते हैं, और कगिसो रबाडा खेलेंगे ना तो मुझे लगता है वो भी 2-3 विकेट चटका सकते हैं, तो वो भी उनको भी टीम में जगह दे, चाहे नाथन एलिस खेले चाहे कगिसो रबाडा खेले, जो भी खेलता है उसको टीम में आपको जगह दे देनी है। वहीं दोस्तों इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे अथर्वा टैड खेल सकते हैं, जिन्होंने आखिरी के 10 मैच में 389 रन बनाए, 3 हाफ सेंचुरी के साथ। लौंडे के अंदर दमखम दिख रहा है यार, मतलब रन बना के आ रहा है, इसको कम मत सोचना। पिछले सीजन भी जब भी मौका मिला था रन बना रहा था अथर्वा। और दिल्ली के सामने एक मैच खेला था 55 रन बना के not out गया था, मतलब दिल्ली वालों की तो पहले भी अथर्वा बचा चुका है। अथर्वा खेलेगा तो पॉइंट्स देगा, पॉइंट्स कैसे देगा? 35, 40, 50 रन की पारी खेलकर। अगर 35, 40 रन 50 रन की पारी खेलते हैं अथर्वा टैड तो आपको ठीक ठाक पॉइंट्स देंगे, तो इनको भी अपनी टीम में जगह देनी बनती है आज के इस मैच में। तो भैया हमने ना पंजाब वाले की ऐसी की तैसी कर दी, मतलब सबके बारे में जान लिया कौन ज्यादा पॉइंट्स देगा कौन कम पॉइंट्स देगा। अभी चलते हैं दिल्ली दिल वालों की। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे डेविड वार्नर की। तो वार्नर साहब ने आखिरी के 10 मैच में 310 रन बनाए 3 हाफ सेंचुरी के साथ, यानी वार्नर की परफॉर्मेंस हमेशा अच्छी होती है, चाहे यहाँ पे खेले कहीं भी खेले, ये रन बनाते रहते हैं। और भाई साहब 1105 रन बना चुके हैं किसके? पंजाब किंग्स के सामने, यानी पंजाब के सामने। पंजाब के सामने क्या डेविड वार्नर का ना हर जगह रिकॉर्ड अच्छा ही है भाई साहब। हालांकि Kagiso Rabada, Sam Curran and Harshal Patel के सामने फंसते जरूर है थोड़ा सा, लेकिन मुझे लगता है फिर भी डेविड वार्नर है भाई साहब, इतनी जल्दी हार वार ना मानेंगे। बहुत लंबी पारी डेविड वार्नर की ना दिखेगी, लेकिन 35, 40, 50, 30 से 50 रन के बीच में डेविड वार्नर आज के मैच में रन बना सकते हैं। अगर 30 से 50 के बीच में रन बनाते हैं तो कहीं ना कहीं आपको ठीक ठाक पॉइंट्स दे रहे हैं। जब ठीक ठाक पॉइंट्स दे रहे हैं तो क्या करना चाहिए, डेविड वार्नर को हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। दे दी जगह, बहुत बढ़िया। बात करें अगर हम यहाँ पे पृथ्वी शॉ की, आखिरी के 10 मैच में 281 रन बनाए 2 हाफ सेंचुरी के साथ। 10 मैच 281, 2 हाफ सेंचुरी अच्छा है, मेरे को तो बिल्कुल अच्छा ना लग रहा है। एज ए ओपनर जब तक 3-4 हाफ सेंचुरी ना आए तब तक मजा नहीं आता भाई साहब, तो मजा नहीं आ रहा इनकी परफॉर्मेंस देख के।
213 बना चुके पंजाब के सामने, तो पंजाब के सामने भी एक आधा दो मैच में बढ़िया पारी खेली है, लेकिन उसके अलावा ज्यादा कुछ पंजाब के सामने पृथ्वी शॉ नहीं कर पाए। अर्शदीप सिंह, राहुल चाहर एंड हर्षल पटेल के सामने थोड़ा सा भाई साहब फंसते भी हैं और मुझे लगता है कि ताबड़तोड़ 1-2 चौके लगाएंगे, बस 1-2 चौके एक आधा छक्का, मतलब 15-20 की पारी, बहुत ज्यादा लंबी संबी इनकी पारी ना होगी। किनकी? पृथ्वी शॉ की। तो पृथ्वी शॉ को टीम में क्यों देना, क्यों रखना, ना रखो भाई साहब, ज्यादा अच्छा पॉइंट्स ना देंगे। तो पृथ्वी शॉ को बाहर कर दिया, अच्छा हुआ बाहर कर दिया, क्योंकि जब पॉइंट्स नहीं देगा तो क्यों रखना। अभी हम बात कर लेते हैं दूसरे ऑस्ट्रेलिया यानी मिशेल मार्श की। भाई साहब ने आखिरी के 10 मैच में 342 रन बनाए, 3 हाफ सेंचुरी लगाई, साथ में 4-5 विकेट भी निकाले। तो मतलब गेंदबाजी कम करते हैं, लेकिन जब भी करते हैं विकेट निकाल लेते हैं। लेकिन आईपीएल है, गेंदबाजी करनी पड़ेगी, एक आधा विकेट भी चटकाएंगे, रन भी बनाएगा। हालांकि पंजाब के सामने 4 मैच खेला, 91 रन बनाए, 4 विकेट निकाला। पंजाब के सामने जो आंकड़े हैं मिशेल मार्श के वो तो उतने ज्यादा अच्छे ना दिख रहे हैं। Kagiso Rabada, Sam Curran and Arshdeep Singh के सामने थोड़ा सा मिशेल मार्श फंसते भी हैं। तो आज क्या होगा? I think आज एक आधा विकेट निकालेंगे मिशेल मार्श और 40 से 60 के बीच में रन बनाएगा। अगर 40 से 60 के बीच में रन बनाता है, एक आधा विकेट निकालता है, तो मिशेल मार्श तो बढ़िया पॉइंट्स देंगे। एक आधा का 2 भी विकेट हो सकता है और 60 का 70-80 रन भी हो सकता है। तो ओवरऑल आज के मैच में जबरदस्त पॉइंट्स देने वाले मिशेल मार्श, जबरदस्त, क्योंकि इनकी परफॉर्मेंस होगी। तो मिशेल मार्श को टीम में जगह दें, टीम में जगह देने के साथ साथ है ना इनको कैप्टन एंड वाइस कैप्टन करना आज के मैच में। किसको? मिशेल मार्श को, क्योंकि बल्ले एंड गेंद दोनों जगह से बढ़िया पॉइंट्स आज के मैच में आपको देने वाले हैं। ऋषभ पंत की बात करें तो इनकी वापसी कैसी होगी, पहले आंकड़े बता दें जो पिछले से पिछले सीजन खेला था। आखिरी की 10 मैच में 312 बनाया था ऋषभ पंत ने जब लास्ट टाइम खेला था 3 हाफ सेंचुरी के साथ, तो कहीं ना कहीं इनकी जो परफॉर्मेंस होती थी ठीक ठाक रहती थी। पंजाब के सामने 180 रन बना चुके हैं, हालांकि पंजाब के सामने इनका बहुत अच्छा बल्ला कभी भी नहीं चला। किसका? ऋषभ पंत का। हर्षल पटेल, अर्शदीप सिंह एंड राहुल चाहर के सामने हमेशा फंसे भी, और मुझे लगता है आज की भी मैच में ना जो ऋषभ पंत है इतने दिनों बाद वापसी कर रहे हैं तो इनका क्या होगा, मुझे लगता है बहुत ज्यादा अच्छा ना कर पाएंगे, तो 4, 10, 15 बना के निपट जाएंगे ऋषभ पंत, क्योंकि पहला पहला मैच है तो I think छोड़ दो इनको, रहने दो, मत लो टीम में, तो क्योंकि मुझे नहीं लगता अच्छा पॉइंट्स देंगे ऋषभ पंत। ऋषभ पंत को छोड़ो, आगे चलते हैं। त्रिस्तन अस्तब की बात करते हैं जिन्होंने आखिरी के 10 मैच में 246 रन बनाए 2 हाफ सेंचुरी के साथ। अभी जो SA T20 खेली गई थी उसमें 5वें नंबर पर क्या गजब की बल्लेबाजी कर रहे थे और मुझे लगता है वही परफॉर्मेंस यहां पे भी दोहराएंगे त्रिस्तन अस्ताब। बहुत लंबी पारी ना होगी लेकिन 35, 40, 45 या 50 रन की ऐसी ताबड़तोड़ पारी खेलेगा, दिल्ली बोलेगा आह मजा ही आ गया। तो हमें भी टीम में इनको जगह दे देनी चाहिए, क्योंकि जब हम इन्हें टीम में जगह देंगे तो हम भी बोलेंगे आह मजा ही आ गया, ठीक ठाक पॉइंट्स देने वाले हैं त्रिस्तन अस्ताब। रख दिया टीम में, बहुत बढ़िया। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पे रिकी भुई की बात करें जिनको इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे दिल्ली कैपिटल यूज कर सकता है, आखिरी के 10 मैच में 304 रन इन्होंने बनाए, एक शतक भी लगाया। मुझे लगता है कि डोमेस्टिक में थोड़ा सा ऊपर बल्लेबाजी करते थे, लेकिन दिल्ली कैपिटल में थोड़ा सा नीचे बल्लेबाजी करने का मौका मिलेगा, इसलिए बेचारा ज्यादा रन ना बना पाएगा, 5, 10, 15 बना पाएगा। तो रिकी भुई को अपनी टीम में जगह मत दे। अगर इनकी जगह पे यश धुल खेलते हैं जिन्होंने आखिरी के 10 मैच में 247 रन बनाए 2 हाफ सेंचुरी के साथ। I think Ricky Bhui से ज्यादा यश ढुल को मौका मिल सकता है क्योंकि थोड़ा सा लोअर ऑर्डर के बल्लेबाज है, लेकिन ये भी अगर खेलेंगे तो ये भी ज्यादा कुछ ना कर पाएंगे, 2-4-10 बना के निपट जाएंगे। तो चाहे रिकी भुई खेले चाहे यश धुल खेले, दोनों को फंटेसी क्रिकेट की टीम में जगह नहीं देनी, बाहर करना है। अक्षर पटेल की बात करें तो आखिरी के 10 मैच में 89 रन बनाए, 13 विकेट निकाला। हमेशा ना ये ऑलराउंडर परफॉर्मेंस करते हैं, बल्लेबाजी आती है 30, 35, 40 रन की पारी और गेंदबाजी करते हुए एक आता 2 विकेट। पंजाब के सामने 114 रन बना चुके, 12 विकेट ले चुके हैं, क्योंकि पहले पंजाब से खेलते थे, 2-3 सीजन से खेल रहे हैं दिल्ली कैपिटल के लिए, लेकिन चाहे पंजाब से खेले चाहे दिल्ली से खेले, हर बारी इनकी परफॉर्मेंस अच्छी ही रहती है बल्ले और गेंद से। हालांकि अर्शदीप सिंह, राहुल चाहर और हर्षल पटेल के सामने बल्लेबाजी करते हुए अपना अक्षर पटेल फंसता जरूर है, लेकिन आज मुश्किल है। मुश्किल क्या है, क्योंकि आखिरी में बल्लेबाजी करने आएंगे तो उसमें मुझे लगता है 30, 35, 40 की ताबड़तोड़ पारी और गेंदबाजी में 1, 2 या 3 विकेट, मतलब बल्ले और गेंद दोनों जगह से खतरनाक पॉइंट्स देगा। कौन? अक्षर पटेल। बापू बापू वाला काम करेगा, इसलिए मुझे लगता है बापू को टीम में जगह दो। अक्षर पटेल को भाई साहब नाम में कंफ्यूज मत हुआ करो, और जगह देने के साथ साथ है ना आप इनको कैप्टन एंड वाइस कैप्टन कर सकते हैं। बहुत कम लोग इनको कैप्टन एंड वाइस कैप्टन करेंगे, लेकिन मेरी गट्स फीलिंग कह रही है कि कैप्टन एंड वाइस कैप्टन वाली परफॉर्मेंस देगा अक्षर पटेल, इसलिए अक्षर पटेल को टीम में जगह देने के साथ कैप्टन एंड वाइस कैप्टन करें। बाकी अगर हम यहाँ पे ललित यादव की बात करें तो आखिरी के 10 मैच में 211 रन बनाए, 14 विकेट निकाला। तो ललित यादव भी बहुत बढ़िया ऑलराउंडर परफॉर्मेंस करते हुए आ रहे हैं डोमेस्टिक में, या पिछले सीजन आईपीएल खेला था तो वहां पे भी ठीक ठाक करा था। 3 मैच 34 रन 2 विकेट पंजाब के सामने, तो पंजाब के सामने आंकड़े जो है उतने ज्यादा अच्छे नहीं है ललित यादव के। राहुल चाहर, अर्शदीप सिंह एंड कगिसो रबाडा के सामने ललित यादव बल्लेबाजी करते हुए फंसते हैं। मुझे लगता है आज के मैच में ना ललित यादव ना तो बल्ले से कुछ पॉइंट्स दे पाएंगे ना तो गेंद से कुछ पॉइंट्स दे पाएंगे। तो I think Lalit Yadav को हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह वगैरह नहीं देनी चाहिए, इनको कर दो बाहर। आगे प्लेयर्स के बारे में बात करें उससे पहले पूछ लेते हैं आज का सवाल, जिसका सही जवाब देकर आप 2000 का गिब्बे अपने नाम पे कर सकते हो। आप बोलोगे भैया आपने तो 3 लाख का लॉलीपॉप पकड़ाया था, अभी 2000 रुपए बोल रहे हैं। तो आईपीएल में कितने मैच होंगे? 74, और 74 मैच की कितनी वीडियो बनेगी? इसका डबल, मतलब एक मैच की 2 वीडियो बनेगी, सभी वीडियो में 2000 का गिब्बे, 2000 फंटेसी वाले में, 2000 prediction वाली वीडियो में, तो पूरा 3 लाख हो गया ना। तो लॉलीपॉप नहीं है, सच्चाई है। तो भैया आज का सवाल ये है, कौन से ऐसे 3 प्लेयर होंगे जो आज के मैच में सबसे कम फंटेसी पॉइंट्स देंगे? इतना कम देंगे, हटा यार इसको तो खामा खा का टीम में रख लिया। मतलब सबसे कम फंटेसी पॉइंट्स आज के मैच में कौन से देगा, ये 3 प्लेयर बताना है। कहां पे? कमेंट बॉक्स में जाके। अगर आपका जवाब सही रहा तो जो सबसे पहले सही जवाब देगा उसको मिलेगा 1000, अगले जो 2 लोग सही जवाब देंगे उनको मिलेगा 500-500 रुपए। जाओ फटाफट कमेंट बॉक्स में बताओ सबसे कम कौन फंटेसी पॉइंट्स देगा। जवाब सही, आप गिब्बे जीत जाओगे। बस टर्म एंड कंडीशन ये कि पूरी वीडियो देखनी है, वीडियो स्किप नहीं करनी, और साथ में वीडियो को लाइक कर देना है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा तब भी आपको गिव अवे नहीं मिलेगा। तो जाओ जवाब दो, जो सबसे पहले सही जवाब देगा उसको मिलेगा 1000, उसके बाद जो दो लोग सही जवाब देंगे उनको मिलेगा 500-500 रुपए। और हाँ, अगले प्लेयर पे चले उससे पहले मैं बता दूं, जो भी गिव अवे जीतेगा उसका जो नाम है Telegram पे अनाउंस किया जाएगा। तो फटाफट डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहां पे Telegram की लिंक मिलेगी। अब कमेंट बॉक्स में जब सबसे पहला कमेंट है वहां पे भी लिंक मिल जाएगी। अब सब इन फंटेसी के नाम पे भाई का Telegram है, ज्वाइन कर डालो, क्योंकि आप गिव अवे जीतोगे जो आपका नाम है वहीं पे अनाउंस किया जाएगा और गिव अवे की पेमेंट भी आपको Telegram पे ही करी जाएगी। तो Telegram जरूर से जरूर ज्वाइन करके रख लेना। बात करते हैं हम यहाँ पे कुलदीप यादव की। तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 16 विकेट चटकाए, 10 मैच 16 विकेट। कुलदीप हमेशा बढ़िया गेंदबाजी करते हैं और 16 विकेट ले चुके हैं पंजाब के सामने। तो पंजाब के सामने भी इनके आंकड़े ठीक ठाक है और मुझे लगता है आज की भी मैच में ना 2-3 विकेट तो कुलदीप यादव लेके ही जाएंगे। जब 2-3 विकेट लेके जाएंगे तो बढ़िया पॉइंट्स देंगे, जब बढ़िया पॉइंट्स देंगे तो कुलदीप यादव को क्या करना चाहिए, टीम में जगह देनी चाहिए। भाई साहब दे दी जगह, बहुत बढ़िया। बात करें आनिश नोकिया की, तो आखिरी के 10 मैच में 14 विकेट निकाले, क्योंकि नोकिया जब भी खेलते हैं बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। 5 मैच खेला पंजाब के सामने 7 विकेट निकाले, लेकिन मुझे लगता है बहुत दिनों बाद ये भी चोट से वापसी करते हुए आ रहे हैं। तो आज के मैच में ना नोकिया को उतने विकेट ना मिलेगा, एक आधा विकेट मिलेगा, ज्यादा विकेट विकेट ना मिलेगा। तो I think Anish Nokia आज के मैच में ज्यादा अच्छा पॉइंट्स आपको ना दे पाए, तो इनको बाहर करो, नहीं रखते आज के मैच में अपनी टीम में। बात करें अगर हम यहाँ पे खलील अहमद की, तो आखिरी के 10 मैच में 15 विकेट चटकाई, यानी खलील अहमद तो बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, विकेट टेकर गेंदबाज है, 2-3 विकेट सभी मैचों में कैसे न कैसे निकाल लेते हैं। 6 मैच खेला पंजाब के सामने 9 विकेट, पंजाब के भी सामने आंकड़े अच्छे हैं किसके, खलील अहमद के। तो मुझे लगता है खलील अहमद ना आज भी खली बन सकते हैं, 2-3 विकेट चटका के ओवरऑल बढ़िया पॉइंट्स देंगे खलील अहमद। तो खलील अहमद को भी आज के मैच में अपनी टीम में जगह दे दो। वहीं बात करें मुकेश कुमार की, तो आखिरी के 10 मैच में 12 विकेट चटकाए, 10 मैच 12 विकेट अच्छा है, अबे कहाँ है का अच्छा, बिल्कुल भी अच्छा ना है। 2 मैच खेला पंजाब के सामने, बस एक ही विकेट मिला है मुकेश कुमार को। पता नहीं क्यों सब इनको इतना भरोसा जताते हैं, कभी कभी लगता है अच्छा गेंदबाज है, कभी कभी बहुत पिटते भी हैं। तो आज क्या होगा, कभी कभी मैं मुझे लगता है कभी कभी मैं आज पिटेगा, एक आधा विकेट मिलेगा, तो मुकेश कुमार को आज के मैच में रहने देते हैं, नहीं रखते आज के मैच में अपनी टीम में। तो भैया हमने यहाँ पे ना सभी प्लेयर्स के बारे में जान लिया, किन की परफॉर्मेंस अच्छी हो सकती है, कौन हो सकता है फ्लॉप। उम्मीद है आपको अब तो हेल्प मिलेगी ना फैंटेसी क्रिकेट की बढ़िया टीम बनाने में। बाकी मेरी टीम का इंतजार हुआ खत्म, ये रही मेरी टीम। ये जो मैंने टीम बनाई है ना, इतनी एनालिसिस के साथ बनाई है, अगर आप इसके साथ जाओगे तो आपके विन करने के चांसेस काफी ज्यादा हाई रहने वाले हैं। बाकी मैंने बोला था ना एक टिप्स दूंगा, टिप्स ये है कि भैया सभी लोग इस टीम के साथ जाएं, बस 1 2 3 प्लेयर ऊपर नीचे कर लें। कैसे करना ऊपर नीचे, मैंने वीडियो में बताया ना, कौन ज्यादा पॉइंट्स देगा कौन कम पॉइंट्स देगा, उसके भी आप पे 1 2 3 प्लेयर बदल लेना है। पता है फिर क्या होगा, एक जादू होगा। जादू कुछ यूं होगा, हम में आप में से कोई एक आधा ग्रैंड लीग जीतेगा, बाहर का बंदा नहीं जीतेगा, ये मेरा वादा है आपसे। बाकी जिन लोगों को इस मैच की 2 से 3 dream11 की विनिंग टीम चाहिए, फटाफट डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहां पे लिंक मिल जाएगी। या फिर जो कमेंट बॉक्स में सबसे पहला कमेंट है वहां पे भी Telegram की लिंक मिल जाएगी। अफशा बिन फंटेसी के नाम से भाई का Telegram है, सभी मैचों की मैच स्टार्ट होने के आधे घंटे पहले 2 से 3 dream11 की विनिंग टीम चाहिए तो Telegram जरूर ज्वाइन करें। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में अगले मैच की pitch report, match preview and fantasy pick के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.